हेलो दोस्तों, HEALTH VK में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे FIPV का जो 3RD DOSE रिसेंटली लॉन्च हुआ है रूटीन इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में, उसके बारे में जानेंगे। मेरे चैनल का नाम है HEALTH VK। आपसे रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही इम्पोर्टेंट अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। POLIO का स्टेटस इंडिया में, India is polio free from 11 years. तो फिर आपको कंफ्यूजन होता होगा, तो फिर गवर्नमेंट इसका वैक्सीन क्यों दे रही है बच्चों को? इसका रीज़न ये है कि although we have polio free but still we have risk of vaccine derived polio virus. और हमारे नेबर कंट्री जो है पाकिस्तान है, अफगानिस्तान, मोजाम्बिक और मालावी में भी अभी भी POLIO के केसेस है। तो दो रीज़न है, एक तो वैक्सीन डिराइव्ड POLIO वायरस नहीं हो और हमारे नेबर कंट्री में जो वायरस है वो यहाँ क्रॉस ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो, क्रॉस बॉर्डर ट्रांसपोर्टेशन, इसके लिए हमारे यहाँ POLIO का वैक्सीन दिया जाता है। राइट नाउ जो अभी शेड्यूल है 6 वीक और 14 वीक पे जो GOVT OF INDIA दे रही है, तो इससे 79% इम्यूनोजेनेसिटी डेवलप होती है। मगर एक रिसर्च के हिसाब से अगर 3 डोजेस दिए जाए और 3RD DOSE प्रोलॉन्ग किया जाए अप टू 36 वीक, तो immunogenicity can reach up to 98 to 100%. So that's why Government of India has decided to launch 3RD dose of, uh, fractional IPV in routine immunization schedule. From 1st January 2023, there will be 3 doses of, uh, FIPV. 3 डोज दिए जाएंगे हमारा जो इंडिया का इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है उसमें, और फर्स्ट और सेकंड डोज एज इट इज रहेंगे 6 वीक और 14 वीक पे। तो चेंज क्या रहेगा? अप टू थर्टी एट, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 22 अभी 2 डोज दिए जाते हैं FIPV के। Now there will be 3 doses. Age of vaccination, right now we are giving 6 week and 14 week. After 1st January there will be 3 doses at 6 week, 14 week and 9 month. Dose 0.1 mg, ml, dose is the same for all doses. Route will be same, intradermal injection. Site of vaccination यहाँ पे थोड़ा ट्रिक है, क्योंकि 6 वीक एंड 14 वीक पे ये राइट अपर आर्म में दिया जाता है, मगर 9 मंथ पे एमआर का भी वैक्सीन देना है बच्चे को, तो इसके लिए 9 मंथ पे ये देना रहेगा FIPV आपको लेफ्ट अपर आर्म में, क्योंकि एमआर जो रहता है वो राइट अपर आर्म में रहता है, तो ये थोड़ा ट्रिकी है।
FIPV का जो 3RD DOSE है वो ऐसे बच्चों को ही लगेगा जिन्होंने मिनिमम 1 डोज FIPV लिया है अपने एक साल कंप्लीट करने से पहले। Only those child will be eligible who has taken at least one dose before 1 year of before achieving 1 year. अगर एक साल से पहले उस बच्चे ने FIPV का एक भी डोज नहीं लिया है तो उसे FIPV, FIPV नहीं दिया जाएगा। सोशल मोबिलाइजेशन कौन करेगा? आशा यूजुअली करते हैं, आंगनवाड़ी वर्कर करते हैं, जो लोकल समिति रहती है जास है मास, उस समिति में इसका प्रचार प्रसार किया जाएगा। आईसी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा पब्लिक में आईसी करने के लिए। रिकॉर्डिंग एंड रिपोर्टिंग, अभी जो ममता कार्ड है जिसे एमसीपी कार्ड कहा जाता है, mother and child protection card, उसके अंदर एएनएम को रिपोर्ट कर देना है। अब जो गवर्नमेंट नया प्रिंट करके देगी उसके अंदर इसके लिए सेपरेट स्पेस प्रोवाइड किया जाएगा। तो जो कंफ्यूजिंग, अ, या तो एफएक्यूज है, कितने डोज दिए जाएँगे after 1 January 2023? There will be 3 doses of FIPV, 6 week, 14 week and 9 month. What will be the dose, route and site? हमने ऑलरेडी देख लिया है 6 वीक एंड 14 वीक पे 0.1 M L intradermal right upper arm और 9 मंथ पे ये दिया जाएगा लेफ्ट अपर आर्म में, चूँकि राइट अपर आर्म में एमआर वैक्सीन दिया जाता है, तो ये एमआर वैक्सीन के साथ तीसरा डोज देना है। FIPV का 3RD DOSE हेल्थ स्टाफ कब देगा? 3RD dose FIPV will be given with MR one vaccine at 9 month of age. Sequence क्या रहेगी, कौन सी वैक्सीन पहले देनी है, क्योंकि एक बच्चे को बहुत सारी वैक्सीन एक साथ जाएगी तो ओरल वैक्सीन सबसे पहले देनी है 6 वीक एंड 14 वीक पे, जैसे ओपीवी है, रोटा हो गया। इसके बाद लेस पेनफुल जो है फ्रैक्शनल आईपीवी इंट्राडर्मल है वो लेस पेनफुल रहती है। उसके बाद इंट्रामस्क्यूलर, अ, जो पीसीवी है वो लेस पेनफुल है कंपेयर टू पेंटा वैक्सीन, तो वो उसके बाद दिया जाएगा। और लास्ट में पेंटा इज मोस्ट पेनफुल, तो लास्ट में पेंटा रखना है। तो 9 मंथ के लिए शेड्यूल सीक्वेंस ये है कि FIPV पहले देना है, उसके बाद एमआर देना है, उसके बाद पीसीवी। अगर कहीं पे जेई चल रहा है तो वहाँ लास्ट में जेई देना है। इंट्राडर्मल देने का करेक्ट मेथड ये रहता है, उसके टिप से देना रहता है। Insert the tip of the needle under the surface of the skin, just pass the bevel. इस तरह से ब्लैब डेवलप होना चाहिए, ये करेक्ट मेथड है। उसे रब नहीं करना है, बच्चे को भी मदर को भी काउंसिल करना है कि वहाँ पे रब नहीं करना है।
अगर ब्लैब नहीं फॉर्म हुआ है तो दूसरा डोज देने की जरूरत नहीं है। Open vial policy, yes it will be applicable, vial will be used up to 28 days once open. इसके क्राइटेरिया रहता है, वीवीएम इंटैक्ट होना चाहिए, यूजेबल होना चाहिए, एक्सपायरी डेट क्रॉस नहीं कर दी होनी चाहिए, सेप्टम लीकिंग नहीं होना चाहिए और वायल पे डेट और टाइम ओपन का रखना चाहिए। ये सब कंडीशन है ओपन वायल पॉलिसी के, तब जाके ये vial can be used up to 28 days. ये ओपन वायल पॉलिसी वेस्टेज कम करने के लिए इम्प्लीमेंट की जाती है। ये एमसीपी कार्ड है, अगर वहाँ स्पेस अवेलेबल है तो वहाँ लिख देना है, वरना एएनएम को 3RD डोज एमआर के बाजू में अपने तरीके से, ये अभी तो चूँकि नए ममता कार्ड आएँगे तब उसमें सेपरेट स्पेस प्रोवाइड किया जाएगा, वरना इसे एएनएम को अपने हिसाब से ममता कार्ड में रिपोर्ट करना है। अब कुछ सिनारियो देख लेते हैं। मान लीजिए कि एक 10 साल 10 महीने का बच्चा है और उसने एक भी वैक्सीन नहीं लिया है, तो कौन सी वैक्सीन देना है? तो उस बच्चे को बीसीजी भी देना है, पेंटा वन, एफआईपी वन और जो जैसे एम आर वन है वो देना रहेगा। एक महीने के बाद बुलाना है उसे पेंटा टू और अदर ड्यू वैक्सीन के लिए, और उसके एक महीने के बाद उसे पेंटा थ्री और एफ आई पी वी टू देना है। In this case, FIP3 can be given with MR2 dose at 16 to 23 months of age, minimum 8 week gap between two doses of FIPV. ये सबसे इंपॉर्टेंट एफएक्यू है। दूसरा सिनारियो ऐसा है कि child comes for MR1 vaccine has not received FIPV two dose, what should be done? ऐसे बच्चों को FIPV टू देना है और जो भी दूसरा वैक्सीन बाकी है और उसे FIPV थ्री के लिए एम आर टू के साथ बुलाना है। मान लीजिए कि एक 15 महीने का बच्चा है, वो एम आर वन के लिए आता है, जिसने बहुत F I P one and F I P two ले लिया है, तो इसे क्या करेंगे आप? तो give F I P three along with M R one. If child has already received M R one vaccine by thirty first December, can health staff give F I P V three? No, चूँकि इसने एम आर वन ऑलरेडी ले लिया है तो वैसे बच्चों को ही देंगे जिनका एम आर वन बाकी है। Will FIPV three will be included in full immunization definition? FIPV three full immunization definition में इंक्लूड नहीं किया गया है।
कौन सी सीरिंज यूज करनी है? बीसीजी सीरिंज यूज करनी है। मान लीजिए कि ओपीवी और आईपीवी में एक वैक्सीन अवेलेबल नहीं है तो एएनएम क्या करेगी? तो एएनएम जो भी अवेलेबल वैक्सीन है उसे देगी और बाकी के लिए नेक्स्ट में बुलाएगी अवेलेबल करके। Thanks for watching, please subscribe to our channel health dot VK और गिव आपके वैल्यूएबल सजेशन और कमेंट। हम नेक्स्ट वीडियो कौन सा पोस्ट करें उसके लिए। Thank you दोस्तों।